गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सबका अव्यक्त मुरली ग्रुप में स्वागत है। विजय भाई जी आज की मुरली।
ओम शांति। सभी अपने आप को डायमंड हॉल में बाप दादा के सामने समझकर आज के महावाक्य को पढ़ें और बाप दादा से दृष्टि लेते रहें। आज के महावाक्य जो कल बाबा ने हमें रिवाइज कराए, बाप दादा बच्चों के भाग्य की रेखाएँ देख रहे थे और वाह वाह के गीत गा रहे थे। बच्चे भी वाह वाह के गीत गा रहे थे। तो <clears throat> बाप दादा ने संगम युग का महत्व पर ध्यान खिंचवाया और बाप दादा चाहते हैं कि एक एक बच्चा डबल राजा बने। बाप दादा हर बच्चे का रिकॉर्ड देख रहे थे कि राजा अधिकारी बने, स्वराज्य अधिकारी बने, कंट्रोलिंग और रूलिंग पावर है। बाबा ने टाइटल दिया, एक एक का सम्मान दिया, विश्व कल्याणकारी, और इशारा दे रहे हैं कि स्वयं पुरुषार्थ के साथ विश्व सेवा अर्थात मनसा सेवा की भी आवश्यकता है। और हमें होमवर्क दिया कि जैसे ट्रैफिक कंट्रोल का टाइम फिक्स किया है, ऐसे हर एक को मनसा सेवा का भी टाइम फिक्स करना है। और बाबा ने समय की गति को देखते हुए वार्निंग दी कि और अभी बाप दादा हर एक बच्चे को सम्मान देते हैं, हर बच्चा दृढ़ संकल्पधारी विशेष आत्मा बने और दृढ़ता भव का वरदान दिया। बहुत काल का बाप समान बनना बहुत समय की प्राप्ति है, इसलिए एक संकल्प भी व्यर्थ न जाए, एक संकल्प समर्थ बनो और समर्थ बनाओ। अब हम आज के महावाक्य विस्तार से रीड करते हैं।
महावाक्यों का हेडिंग है, अब चारों ओर दुख अशांति बढ़ रही है, इसलिए अपने विश्व कल्याणी स्वरूप को प्रत्यक्ष करो। मनसा सेवा बढ़ाओ, बाप के संग के रंग से डबल होली मनाओ। अब हम बाबा से दृष्टि लेते हुए ये सुने कि आज बाप दादा हर बच्चे के भाग्य की रेखाएँ देख रहे हैं। मस्तक में चमकते हुए सितारे की रेखा, नैनों में स्नेह और शक्ति की रेखा, होठों में मुस्कान की रेखा, पांव पर हर कदम में पदम की रेखा देख रहे हैं। आप सभी भी अपने भाग्य की रेखाएँ देख हर्षित होते हो ना, दिल में यही गीत गाते हो, वाह मेरा भाग्य है। हर एक का मस्तक उस दिव्य सितारे से चमकता हुआ देख बाप दादा भी खुश हो रहे हैं और यही दिल में गीत गाते, वाह बच्चे वाह। बच्चों के दिल में <clears throat> दिल से क्या गीत सुन रहे हैं, वाह बाबा वाह। तो बच्चे भी वाह, बाप भी वाह, तो यह सारी सभा क्या हो गई, वाह वाह वाह। तो अपने भाग्य को देख सदा ऐसे हर्षित रहो जैसे अभी सब हर्षित हो रहे हो। यह भाग्य अब संगम युग में ही मिलता है। संगम युग की हर घड़ी को बहुत बड़ी वैल्यू, संगम युग के हर घड़ी की बहुत बड़ी वैल्यू है। संगम युग की एक घड़ी अविनाशी हो जाती है, क्योंकि हर घड़ी का 21 जन्म के साथ संबंध है। अब एक घड़ी का संबंध 21 जन्मों के साथ है, तो चेक करो, एक घड़ी अगर व्यर्थ गई तो एक जन्म की बात नहीं, 21 जन्म के संबंध की बात है। इसलिए बाप दादा बच्चों को समय प्रति समय अटेंशन खिंचवा रहे हैं। अटेंशन प्लीज, कि संगम युग की एक घड़ी को भी, एक संकल्प को भी व्यर्थ नहीं गवाओ, क्योंकि एक जन्म व्यर्थ नहीं गवाया, लेकिन 21 जन्म में व्यर्थ गवाया, अर्थात इसका इम्पैक्ट पूरे 21 जन्म पड़ेगा। संगम युग का महत्व तो हर समय याद रखो।
बाप दादा ने व्यर्थ समय और व्यर्थ संकल्प का होमवर्क सभी को दिया था, तो सभी ने होमवर्क किया। तो समझते हैं हमारा टेंशन रहा और बहुत करके सफलता भी प्राप्त हुई। लक्ष्य का लक्षण तक परिणाम है। यह हाथ उठा, अच्छा पांडव उठा रहे हैं, बड़ा हाथ उठा। अभी सभी ने काम नहीं किया है। संगम के महत्व को अगर सदा बुद्धि में रखो तो अविनाशी बाप द्वारा यह कार्य मिला हुआ। यह घड़ी अविनाशी बनने की है, क्योंकि अविनाशी बाप ने यह वरदान दिया है, तो सहज ही हो जाए। बाप दादा ने सुनाया कि हर एक ब्राह्मण बच्चे के कदम में पदम की रेखा है। सोचो, कदम में पदम की रेखा तो कितने पद्मों के लिए संगम पर गोल्डन चांस है। हर एक को अपना अपना भाग्य स्मृति में रखना है। कई बच्चे सोचते हैं कि बाप दादा क्या चाहते हैं। बाप दादा चाहते हैं कि एक एक बच्चा डबल राजा बन जाए। नोट दिस पॉइंट. अभी स्वराज्य अधिकारी और भविष्य में विश्व राज्य अधिकारी। कोई भी बच्चा डबल राजा बनने में कम नहीं हो, तो हर एक बच्चा डबल राज्य अधिकारी हो। कांध हिलाओ। तो हर बच्चा डबल राज्य अधिकारी है, कांध हिलाओ तो बाप दादा को कितनी खुशी होती है। बाप दादा हर बच्चे का रिकॉर्ड रोज देखते हैं। नोट दिस पॉइंट. क्या देखते हैं? हर एक अपने दिल में जो जान गए होंगे राज्य अधिकारी बने तो हैं, लेकिन अभी तो स्वराज्य अधिकारी हो। स्वराज्य अधिकारी अर्थात मन बुद्धि संस्कार को अपने कंट्रोल में चलाना, जब चाहे जैसे चाहे वैसे अधिकार में रहे। जैसे स्थूल कर्मेंद्रियां हाथ पांव अपने कंट्रोल में रहते हैं, ऐसे मन बुद्धि संस्कार जब चाहे जैसे चाहे रूलिंग पावर और कंट्रोलिंग पावर हो। अभी देखने में नंबर वार है, यह भी मेरे, मन मैं नहीं, मेरा है, संस्कार मेरे हैं, बुद्धि मेरी है, लेकिन कंट्रोलिंग पावर और रूलिंग पावर नंबर वन। बाप दादा समय की सूचना भी समय प्रति समय देते रहे हैं। उस समय के अनुसार आप लोगों का एक एक का सम्मान है विश्व कल्याणकारी। स्मृति में रखेंगे सदा हम विश्व कल्याणकारी। अब समय प्रमाण हर एक बच्चे को विश्व कल्याणकारी स्वरूप को प्रत्यक्ष करने का समय है। चारों ओर दुख अशांति बढ़ रही है। आपके भाई, आपकी बहनें, परिवार दुखी हो रहे हैं, तो आपको अपने परिवार पर रहम नहीं आता। रहम दिल बच्चों से बाबा कह रहे हैं। अभी बाप दादा यही इशारा दे रहे हैं स्वयं पुरुषार्थ के साथ विश्व सेवा। जैसे वाचा की सेवा वर्तमान समय अच्छी धूमधाम से कर रहे हो, बाप दादा खुश हैं। यह 75 वर्ष की जुबली ने सभी के मन में मेजोरिटी सेवा का उमंग लाया है। बाप दादा देख करके खुश हैं, लेकिन अभी मनसा सेवा की भी आवश्यकता है। अंडरलाइन, जो काम हमें आज से करना है, क्योंकि सभी तरफ विश्व कल्याणकारी बनना है। उसमें मनसा वाचा कर्मणा अर्थात चलन और चेहरे में तीनों ही सेवा की आवश्यकता है। विश्व कल्याणकारी के लिए मनसा वाचा कर्मणा तीनों। रोज चेक करो तीनों सेवा में कितनी परसेंट सेवा की। बाबा ने होमवर्क दिया ये। वाचा में तो बाप दादा सर्टिफिकेट दिया, लेकिन अभी मनसा सूक्ष्म वाइब्रेशन द्वारा आत्माओं के सुख दुख और अशांति का सहारा बनना पड़े। क्या आपको तरस नहीं आता? पहले बाबा ने रहम कहा, अब तरस कहा। बाप दादा को तो बच्चों पर चाहे कैसे भी हैं, लेकिन फिर भी बच्चे हैं, तरस आता। तो अभी हर बच्चे को सिर्फ सेंटर कल्याणकारी नहीं, जोन कल्याणकारी नहीं, विश्व कल्याणकारी। तो बाप दादा अभी यही अटेंशन दिला रहे हैं, अपने भक्तों का विश्व कल्याणकारी बनो, क्योंकि संगम युग का बहुत बड़ा महत्व।
अभी संगम में जो चाहे जितना चाहे उतना बाप से सहयोग मिल सकता है। नोट दिस पॉइंट, इस संगम युग में जो चाहो जितना चाहो बाप से सहयोग मिल सकता है। तो सुना क्या करना है? मनसा सेवा को बढ़ाओ। हमारा होमवर्क मनसा सेवा को बढ़ाओ। अपने कार्य के प्रमाण जैसे ट्रैफिक कंट्रोल का टाइम फिक्स किया है, हर ऐसे ही हर एक को मनसा सेवा का टाइम फिक्स करना चाहिए। बाबा ने विधि भी बता दी कि हमें टाइम फिक्स करना है। जब ज्यादा दुखी होगा उस समय सभी को अटेंशन उस हलचल में होगा, लेकिन अभी मनसा सेवा का समय है, इसलिए हर बच्चे को विश्व कल्याणकारी का स्वरूप इमर्ज करना है। विश्व कल्याण में स्व कल्याण स्वतः और सहज हो जाएगा, क्योंकि अगर मन फ्री है तो व्यर्थ आता है, मन बिजी है तो व्यर्थ सहज समाप्त हो जाएगा। तो बाप दादा जब चक्कर लगा के चार और देश विदेश के अज्ञानी बच्चों को देखते तो तरस आता। इसलिए आप सब भी अब दुख हरता सुख करता बनो। क्या बनना है? विश्व कल्याणकारी के साथ दुख हरता सुख करता बनो। आगे बाबा ने कहा, अभी समय की गति को देख रहे हो, बाप दादा तो बहुत समय के अचानक की वार्निंग दे रहे हैं। अभी बाप दादा हर एक बच्चे को एक स्वमान देते हैं। हर बच्चा दृढ़ संकल्पधारी विशेष आत्मा बनो। क्या सम्मान दिया बाबा ने? हर एक बच्चा दृढ़ संकल्पधारी विशेष आत्मा बनो। संकल्प किया और हुआ, इसको कहा जाता है दृढ़ संकल्प। कहते हैं दृढ़ संकल्प किया, लेकिन दृढ़ता माना ही सफलता। अगर सफलता नहीं तो दृढ़ता नहीं। तो अभी दृढ़ता भाव यह विशेष सम्मान रोज अमृत वेले में लाना है। क्या रोज सम्मान लाना है?
दृढ़ता भाव, अमृत वेले रोज बाबा से सामान लेना है, उससे विधि पूर्वक आगे बढ़। अभी दो टर्न है, इन दो टर्न में क्या करेंगे, क्या करेंगे बोलो, पहली लाइन वाले बोलो क्या करेंगे। करना ही है, करेंगे नहीं, करना है। आगे बाबा ने अंडरलाइन कराया, बहुत काल का बाप समान बनना बहुत समय की प्राप्ति है। बहुत काल का बाप समान बनना बहुत समय की प्राप्ति है। संगम युग का समय बहुत प्यारा है। एक सेकंड नहीं, एक सेकंड एक वर्ष की प्राप्ति के समान है। नोट डाउन शिव भगवान वाच, एक सेकंड एक वर्ष की प्राप्ति समान है। इसलिए बाप दादा कहते हैं एक सेकंड भी व्यर्थ न जाए, एक सेकंड भी व्यर्थ न जाए। समर्थ बनो और समर्थ बनाओ। अपने दिनचर्या को इतनी पैक कर दो कि हमारे पास व्यर्थ के लिए समय ही ना हो। ठीक है ना? ठीक है। टीचर्स, टीचर्स कांध हिला रही हैं। बाप दादा का टीचर्स के ऊपर बहुत प्यार है, तो सभी बच्चों के ऊपर फिर भी टीचर्स जिम्मेवार हैं। बाप दादा की दिल को पूर्ण करने वाले कौन? कौन कहो? हम टीचर्स। हम सब भी टीचर्स हैं ना? हाथ उठाओ। हाँ देखो कितने टीचर हैं। अरे वाह, अच्छा। अब राजस्थान का टर्न है, तो बाबा ने कहा बाप दादा हर जोन की विशेषता देख रहे हैं और यह जो सिस्टम बनाई है बहुत अच्छी बनाई। किसने बनाई है? उन्हीं ने नहीं, दादी ने। वैसे तो आपको लिस्ट अनुसार आना होता है, लेकिन अभी फ्रीडम है, क्योंकि सेवा के टर्म में पूरी फ्रीडम है। सेवाधारियों को चांस मिलता है, इसलिए बाप दादा दादी को मुबारक दें या आप सबको मुबारक दें। दादी ने बनाया, आप लोग प्रैक्टिकल में ला रहे हैं, इसलिए आपको भी मुबारक हो। अच्छा, अब डबल विदेशियों से बाबा मिल रहे हैं। सभी देखो, आपको देख करके सब कितने खुश हो रहे हैं। बाप दादा ने कहा, कहाँ कहाँ से 65 देशों से ढूंढ कर निकाला है। आप सबको खुशी और नशा है ना कि हमको बाप ने ढूंढ के निकाला। और बाप दादा ने देखा इस बारी सभी ने मिलके जो निमित्त बने हैं उन सबने बहुत बहुत बहुत, बाबा तीन बार वर्ड यूज कर रहे हैं, बहुत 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 अच्छे निमित्त बनने की सेवा की है। बाप दादा एक एक का नाम नहीं लेते, लेकिन जो भी निमित्त बने हैं उन्होंने सेवा में सफलता पाई है, उन्हों के दिल में ऐसा उमंग दिलाया है जो अपने स्थान पे जाकर अपने स्थान को भी रिफ्रेश करेंगे। तो जो सेवा के निमित्त बने उनको बाप दादा बहुत बहुत मुबारक दे रहे। सिस्टम भी अच्छी बना। जनक बच्ची ने तो सभी के दिल में उमंग और उत्साह एक्स्ट्रा भर दिया। हर एक का चेहरा दिखाई दे रहा है कि शक्ति एक, हाँ, जो शक्ति एक्स्ट्रा की वह चेहरे पर दिखाई दे रही, इकट्ठे की वह चेहरे पर दिखाई दे रही है। सबके चेहरे खुशनुमा दिखाई दे रहे हैं। आगे <clears throat> बाप दादा ने देखा अभी सेवा का उमंग भी सभी में जाग रहा है। हम भी करें, हम भी करें, यह उमंग आया है। आजकल शिवरात्रि का भी उमंग है ना चारों तरफ। जब उमंग आ गया है ना, तो जहां उमंग है, उत्साह है, वहां सफलता है ही, अंडरलाइन। इसलिए जो आप सन्मुख हो उन्हों को, और जो दूर बैठे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सभी चारों ओर के बच्चों को बाप दादा बहुत बहुत दिल का प्यार, साथ में दिल में सदा रहने की मुबारक दे रहे हैं, मुबारक दे रहे हैं। अभी दिल लग गई, यहाँ आबू में रहने की दिल लग गई। अच्छा, विदेशियों को देख के तो परिवार भी खुश होता है, अर्थात ब्राह्मण परिवार। और पैंसठ देशों से देखो किसमें आए हो, प्यार के विमान में आए हो। गुड। आगे बाबा मधुबन निवासियों से <laughs> मिल रहे।
आज मधुबन वालों को विशेष बाप दादा एक बात की मुबारक दे रहे हैं। कौन सी बात? सभी ने अभी तक सेवा बहुत अच्छी प्यार से की है। कितना भी बड़ा परिवार आया, लेकिन सेवा में निमित्त तो मधुबन वाले बनते हैं। चाहे हर जोन सहयोगी बनते, लेकिन फिर भी जो परमानेंट रहते हैं उनके सहयोग के बिना तो नहीं कर सकते। इसलिए एक एक मधुबनवासी सिर्फ नीचे वाले नहीं, ऊपर वाले भी, हॉस्पिटल वाले भी, जिन्होंने भी सहयोग दिया और अथक बन के सहयोग दे रहे हैं, इसलिए एक एक बच्चा अपने नाम से बाप दादा का याद प्यार स्वीकार करना। अच्छा, जो मधुबन वाले हैं उठो, और जो भी बैठे हैं यहाँ तो खास मुबारक हो। अच्छा, अब बाप दादा याद प्यार दे, बड़े प्यार से स्वीकार कीजिए। चारों ओर के होलीएस्ट बच्चों को जो हर कदम में मेरा बाबा मेरा बाबा कहते उड़ रहे हैं और सदा अपने तीव्र पुरुषार्थ द्वारा आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ाते रहते हैं, ऐसे बच्चों के दिल के नूरे रत्नों को बाप दादा बहुत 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 दिल का प्यार दे रहे हैं। शुक्रिया बाबा, हम सब बच्चों के तरफ से भी ऐसा बनाने वाले बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया परिवार। अभी एक सेकंड हम साइलेंस में बाबा को याद करेंगे, फिर जैसे एडमिन गौरव भाई कहेंगे वैसे करेंगे।
ओम शांति। तो सभी लोग अपने पॉइंट शेयर करेंगे। विजय भाई जी आप कंटिन्यू कीजिए। Thank you.
ओम शांति, सभी का स्वागत है। अपने अपने पॉइंट शेयर कीजिए। गैलेक्सी आप शेयर कर सकते हैं। जे
ओम शांति गुड मॉर्निंग सभी परिवार को। बाबा ने आज कहा है कि हमें हर एक आत्मा को मनसा सेवा देना है। इसके इसका सहज विधि है हर एक के मस्तक में आत्मा भाई भाई देखना। ओम शांति।
बहुत सुंदर बहन। रविदीप बहन आप शेयर कीजिए।
ओम शांति, गुड मॉर्निंग। तो आज बाबा ने बताया कि मैं मनसा सेवा तभी तीव्र कर सकती हूँ जब मैं आत्मा स्वराज्य अधिकारी हूँ। स्वराज्य अधिकारी ही भविष्य में विश्व राज्य अधिकारी बन सकते हैं। तो मेरा मन, बुद्धि और मेरे संस्कार मेरे ही कंट्रोल में हों, मुझमें इतनी रूलिंग पावर हो कि ये जो मेरे ही हैं, मन मेरा है, बुद्धि मेरी है, संस्कार मेरे हैं, इन पर मैं कंट्रोल कर सकूं। मुझे ये प्रत्यक्ष करना है कि मैं विश्व कल्याणकारी हूँ। उसके लिए मुझे इन तीनों पर रूलिंग पावर रखनी है। तो स्व पुरुषार्थ के साथ साथ मुझे विश्व सेवा करनी है मनसा सेवा के द्वारा। बाब, बाबा का हर क्षण सहयोग लेकर मुझे मनसा सेवा को बढ़ाना है। जब मैं विश्व कल्याण में बिजी रहूंगी तो मेरा स्व कल्याण स्वतः ही हो जाएगा। ओम शांति।
थैंक यू बहन। भारती बहन आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। बाबा ने कहा है कि एक मिनट भी व्यर्थ न जाए। जो हमारा जो संगम युग कल्याणकारी युग है, तो ये संगम युग का एक मिनट भी हमें इक्कीस जन्मों का, इक्कीस जन्म व्यर्थ चले जाएंगे। एक मिनट भी हमें व्यर्थ गया तो इक्कीस जन्म हमारे व्यर्थ चले जाएंगे। इसके लिए बाबा ने कहा है एक वर, ये संगम युग का एक मिनट भी बहुत कल्याणकारी है। तो इसके, इस कल्याणकारी युग में हमें विश्व कल्याणकारी बनना है। सिर्फ अपना परिवार का ही नहीं, सेंटर का ही नहीं, जोन का नहीं, बल्कि विश्व का कल्याणकारी बनकर हमें चलना है। ओम शांति।
ओम शांति, थैंक यू। अभी हम जैसे सारे पॉइंट चेंज कर, शेयर कर रहे हैं ना, बिल्कुल कीजिए। इसमें एक ये भी ऐड कर सकते हैं कि मनसा सेवा, जैसे बहन ने बताया ना, आत्मा देखना है भी मनसा सेवा है। छोटी छोटी टिप्स भी मनसा सेवा की शेयर साथ में कर सकते हैं। हाँ जी कविता बहन आप शेयर कीजिए।
ओम शांति भाई जी, आवाज क्लियर है ना?
बिल्कुल ठीक है जी।
जी, तो बाबा ने आज हम बच्चों को तीन स्वमान दिए। एक तो उम, विश्व कल्याणकारी का, दूसरा दुखहर्ता सुखकर्ता और तीसरा है दृढ़ संकल्पधारी। और अम, बाबा ने ये भी कहा, अ, बहुत ही अच्छी युक्ति बाबा ने बताई, क्योंकि अ, अमृत वेले अगर जो भी हम दृढ़ संकल्प करते हैं दिन भर में कि मुझे ये ये करना है, तो अब पहले दिन अच्छे से जो भी हमें करना है वो अच्छे से नोट डाउन करके उसे रिवाइज करते हुए आगे बढ़ना है। जैसे कि एक दिन किया तो वो काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि प्रैक्टिस करनी है, बढ़ाते जाना है। इसलिए एटलीस्ट वो ट्वेंटी वन डेज पूरा उसके ऊपर काम करना। जैसे बाबा ने तो होमवर्क दिया ही है मनसा सेवा के लिए कि विशेष उसके लिए टाइम सेट करना है, टाइम टेबल। तो उसके हिसाब से मैंने कितना किया क्या है, हर दिन अमृत वेले जैसे बाबा को होमवर्क, अ, स्कूल में बच्चे जैसे सबमिट करते हैं, हमको भी उसे रिवाइज करते हुए बाबा को कहना है कि आज मैंने इतना किया, इतना हुआ है। तो यही, अ, दृढ़ संकल्प मैं आत्मा लेती हूँ। ओम शांति।
थैंक यू बहन।
ओम शांति।
रीमा।
ओम शांति जी। ओम शांति।
ओम शांति। चलो बोलो बहन।
हाँ, संगम जो कल्याणकारी युग है, तो हम कल्याणकारी बन सबको कल्याण करना है, सब आत्मा को भाई भाई दृष्टि से देखना है। ओम शांति।
थैंक यू। रीमा बहन आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। प्यारे बाप दादा ने हम सभी से कहा कि अब स्व पुरुषार्थ के साथ साथ विश्व सेवा करनी है, क्योंकि सभी तरफ विश्व कल्याणकारी बनना है। तो विश्व कल्याणकारी के लिए बाबा ने कहा कि अपने चलन और चेहरे से सेवा, क्योंकि मनसा वाचा कर्मणा तीनों प्रकार की सेवा होगी। तो जो हाँ, चेहरे चलन से कैसे होगी कि जो भी हमने, अ, ज्ञान गुण शक्तियां अपने अंदर इतने दिनों तक पुरुषार्थ करके हासिल किया है, तो उसको अब हम इमर्ज करें, एक एक गुण पे कार्य करके। जैसे कहा जाता है ना कि एक गुण अगर हम धारण कर लें कि आत्मिक स्थिति का, तो आत्मिक स्थिति में स्वयं में भी रह के और सामने वाले से भी आ, उसको भी आत्मा देख के अगर बात करेंगे तो धीरे धीरे वो रहम भावना भी, फिर मधुरता भी आएगी, फिर स्व-, अपने सच्चाई सफाई भी आने लगेगी। तो सारे गुण अब इमर्ज करने का टाइम है, क्योंकि चेहरे चलन से ही सामने वाले के ऊपर प्रभाव पड़ेगा कि हाँ ये कुछ अलग है, कुछ विशेष है। तो ऐसे उसको भी मनसा द्वारा वाइब्रेशन देना, तो ये विश्व कल्याणकारी की सेवा करनी है। जैसे आजकल अव्यक्त इशारा भी कि मधुरता का बोल, तो मधुरता से जब हमारे बोल में होगी तो वो जब अंदर से हम होंगे, अंदर से रहम भाव होंगे, तभी मधुरता का गुण निकलेगा। ओम शांति।
थैंक यू बहन। निमिता बहन जी आप शेयर कीजिए प्लीज।
ओम शांति भाई जी। आज बाबा ने कहा कि दृढ़ता माना सफलता। अगर कोई कार्य में सफल में सफलता नहीं तो दृढ़ता की कमी है। तो रोज अमृत वेले स्मृति में रखना है कि जो सक, जो संकल्प हम करेंगे उसके ऊपर दृढ़ता लाना कि हर कार्य को विधि पूर्वक करूँगी तो सफलता मिलेगी।
What are you saying?
बाबा ने कहा हर एक सेकंड हमारा इक्कीस जन्म का प्राप्ति है तो उसको व्यर्थ नहीं गंवाना है, सफल करना है। तो हर सेकंड हम सेवा में यूज करना है तो हमारा स्वभाव व्यवहार में भी सेवा होगी।
Ma, Ma, Ma,
ओम शांति।
थैंक यू बहन, thank you.
who are you calling? Who are you calling?
Angel Asha आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। आज बाबा ने कहा कि बाबा ने हम सभी बच्चों को वाचा में सर्टिफिकेट दिया है, लेकिन मनसा सूक्ष्म वाइब्रेशन द्वारा हमें दुखी अशांति आत्माओं को सहारा हमें बनना बनना है। और बाबा ने कहा कि अभी संगम युग में जो चाहे जितना चाहे उतना हम बाबा से सहयोग ले सकते हैं, बाबा ने कहा। और बाबा ने कहा कि जब ज्यादा दुख होगा उस समय सभी का अटेंशन उस हलचल में होगा, लेकिन अभी मनसा सेवा का समय है, इसलिए हर बच्चे को अपने विश्व कल्याणी का स्वरूप इमर्ज करना है। तो भाई भाई जी ने प्रश्न पूछा था कि मनसा सेवा में हम क्या कर सकते हैं, तो हमें सकाश दे सकते हैं, जैसे बाबा ने कहा अभी दुख शांति आत्मा को सुख शांति का केंद्र फैला सकते हैं, दुआएं दे सकते हैं, शुभ भावना शुभकामनाएं दे सकते हैं। ओम शांति।
थैंक यू बहन। सावित्री बहन जी आप शेयर कीजिए।
हाँ, तो बाबा ने आज जो टॉपिक इसमें से कुछ पॉइंट ऐसे निकाले हैं, जैसे बाबा ने शुरू में पहले तो हमें क्या दिया, भाग्य की रेखाएं बताई। तो उस दूसरा बाबा ने संगम युग का महत्व हर समय जो हमें याद रखना। तीसरा बाबा ने होमवर्क दिया। चौथा गोल्डन चांस जो हमें हर बच्चों को मिलता है, तो एक एक बच्चा बाबा बोलते हैं कि डबल राजा बनते हैं। तो इसके साथ ही बाबा ने समय की सूचना भी दी है इसी मुरली में। फिर इशारा भी किया है मनसा सेवा, साथ में अटेंशन दिलाया और क्या बोला, हर बच्चा दृढ़ संकल्पधारी विशेष आत्मा बनो। तो टीचरों के लिए भी बताया, सेवा का टर्न में बताया, साथ में बाबा ने लास्ट में मधुबन वालों को बारे दी। तो इन सबको देखते हुए आज बाप दादा ने जो सब बच्चे जो नूरे रतन निमित्त आत्मा है उनको देखते हुए मुझ आत्मा को ये टचिंग हुई, और टचिंग के साथ साथ जब मुरली चल रही थी उस टाइम भी विशेष अनुभव और अनुभूति हुई और विशेष कार्य भी हुआ मनसा सेवा। तो यहाँ पर मुझ आत्मा का ये लगा है, अगर हम अमृत बेला अपना रोज मतलब अपनी तकदीर की तस्वीर को एक दर्पण देकर चेक करते हैं और वहां पर हमारी जो रूहानियत होती है, जैसे रूहानियत में हम सर्व संबंधों से ही बाबा से मिलन मनाते हैं, तो अमृत बेला जो हमें बाबा ने रिवाइज करवाते हैं, उस अमृत बेला के लिए बाबा हमें बहुत मदद करता है। तो उस मदद के साथ ही जब हम मनसा वाचा कर्मणा बाबा के साथ जुड़ जाते हैं तो हमारी मनसा सेवा भी सफल हो जाती है।
थैंक यू बहन। रजनी बहन जी आप शेयर कीजिए। नीलम बहन आप शेयर कीजिए। आ रही आवाज आ रही?
हाँ जी भैया, आ रही है आवाज।
हाँ जी, आप कंटिन्यू करेंगे? अच्छा नीलम बहन आप शेयर कीजिए।
ओम शांति।
अचानक हाँ जी, हाँ जी, कोई बात
चलो रजनी बहन आप शेयर कीजिए। हाँ जी बोलिए।
नेटवर्क थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी।
हाँ, कोई कोई बात नहीं, वेलकम जी।
ओम शांति। आज बाबा ने जैसे हमें कहा, पहले हमारे जैसे बहन ने भी कहा भाग्य है, फिर संगम युग है, फिर मनसा सेवा के लिए कहा। अभी आज जैसे शिवरात्रि का चल रहा है, सारे बाबा के बच्चों में इतना उमंग उत्साह है, वातावरण भी है, और इसमें अगर हम मनसा सेवा को और रुचिकर और कहते हैं ना कि अमृत वेले में बैठ के अगर हमें पता है कि अब यहाँ आज रैली होनी है, वहां रैली होनी है, तो वहां का हम लेके सुबह अमृत वेले में इतना साकाश मनसा सेवा से दे सकते हैं कि एक एक वहां की आत्माएं हैं वो फरिश्ता रूप में आके बाहर से, घरों से बाहर निकल रही हैं और सबके मुख से यही निकल रहा है कि मेरा बाबा आ गया, मेरा बाबा आ गया। और हम जो जितने भी बाबा के बच्चे हैं उस वक्त में हमारा इतना पावरफुल आत्मीयता होनी चाहिए, आत्मिक रूप में रहें कि वाकई देवी देवता चल रहे हैं और सबको सकाश देते हुए चल रहे हैं। तो इससे बढ़िया मुझे लगता है कोई वक्त मौका अभी मिला हुआ है तो इसका सबको ऐसा ही करना चाहिए कि सब वहीं पे साकाश देते हुए चले, जहां भी जाते हुए, जहां भी रैली हो, तो उस वक्त का वातावरण इतना पावरफुल बन जाए कि अंदर से खुद खिंचते हुए आत्माएं सारी वहां पहुंच जाए। ओम शांति।
थैंक यू बहन। नीलम बहन जी आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। जैसे बाबा ने हमें दुख हर्ता सुख कर्ता का भी टाइटल दिया है और अचानक की वार्निंग भी दी है, तो इससे तो हमारा हर श्वास जो है, संकल्प है, वो व्यर्थ ना जाए, इसके लिए हमें पूरी अटेंशन देनी होती है। तो हम एक समय निश्चित करते हैं, उस समय हम पूरी मनसा सेवा करते हैं। जैसे बाबा ने पीछे कांटों से फूल बनाने के लिए कहा, तो कि ब- बाबा ने कहा कांटे भी फूल हैं, कांटों को ही देना है। तो हमने ऐसे सेवा करी तो इतना अच्छा लगा कि मनसा सेवा से अपने को ज्यादा आनंद मिलता है, सुख मिलता है और लाइट फील करता है। तो मनसा सेवा भी देना नहीं है, लेना ही है। तो हम अपने इस पुरुषार्थ में इसको ऐड करेंगे ट्रैफिक कंट्रोल के साथ साथ, जैसे बाबा ने कहा है, तो हमारा भाग्य स्वयं चमक रहा है और मस्तक से ही हमारी दूसरी आत्माएं भी देखेंगी तो ये आ, खुद खींची हुई आएंगी। यही मेरा पुरुषार्थ था। ओम शांति।
बहुत सुंदर बहन। जब हम कोई भी प्रोग्राम सेट करते हैं ना, जैसे ट्रैफिक कंट्रोल का सेट है, इसके लिए भी अलग से सेट करते हैं, तो माइंड सेटअप भी हो जाता है और फिर अकाउंटेबिलिटी भी हो जाती है अपने चार्ट में भी, हमने तो ये सेटिंग की थी, ये नहीं किया, ये करना है, तो फिर सफलता आ ही जाती है, दृढ़ता आ ही जाती है। हाँ जी यादव भाई जी, आप शेयर कीजिए, welcome.
ओम शांति। आज की मुरली में बाबा ने कहा है, व्यर्थ खत्म करने के लिए अपने मन को हमेशा बिजी रखना है। अगर बिजी नहीं रखेंगे तो मन में व्यर्थ आता है, तो उसके लिए अपने आप को समान का अभ्यास करना है और मनसा सेवा करना है, वरदानों का अभ्यास करना है। जो भी बाबा सेवा देता है उसके ऊपर चिंतन मनन करते रहना है। ओम शांति।
शुक्रिया भाई, शुक्रिया। अजय भाई जी आप शेयर कीजिए।
ओम शांति। बाबा ने बोला कि हमको एक संकल्प भी और एक सेकंड भी व्यर्थ नहीं गंवाना है। तो जैसे मैं आत्मा दिनचर्या तो मतलब पूरी फिक्स करती हूँ, लेकिन अब मनचर्या पर भी पूरा कार्य करूंगी। और मनसा सेवा पर तो हम वैसे करते ही चार पैंतालीस से पाँच तक, लेकिन मनसा सेवा को और बढ़ाना है और दुख हरता सुख करता बन सर्वात्माओं को शकाश देना है और हर आत्मा को आत्मा देखकर उन्हें भी मतलब आत्मा देखेंगे तो उसमें सकाश जाएगा ही जाएगा। और ओम शांति।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। सावित्री बहन आप कुछ कहना चाह रहे थे, माइक ऑन किया या और कोई भी? हाँ बताइए।
हाँ, भाई जी ने बताया ना, तो मनसा सेवा करने के लिए स्वयं की मनसा, अर्थात जो संकल्प भैया ने बताया, संकल्प शक्ति सदा सर्व के प्रति हमने श्रेष्ठ रखनी है, तो उसके लिए हमारा निस्वार्थ होना चाहिए। जैसे पर उपकार की व दातापन की या सद, सदा ये भावना हमारे अंदर होनी चाहिए। बाबा बोलते हैं कि अपकारी पर भी उपकार की श्रेष्ठ शक्ति होनी चाहिए। तो सदा क्या करना, सौ परिवर्तन, सौ के श्रेष्ठ कर्म और औरों को भी श्रेष्ठ कर्म की प्रेरणा देने में। और जैसे बाबा ने आप बोला, रहम की भावना, सदा सहयोग की भावना, हिम्मत बढ़ाना, तो इसको ही मनसा सेवाधारी कहा जाता है। क्योंकि मनसा करने के लिए हमारा हर संकल्प मंगलमय हो, शुभ चिंतक हो और हर आत्मा के प्रति मंगल कामना हो। शुभ कामना करने से ही हमारा संकल्प शुद्ध, हमारा भी और हर संकल्प मंगलमय अर्थात खुशी दिलाने वाला। तो ये एकांत में हमें अंतर्मुखता में आकर के यह एकाग्रता होनी चाहिए और एकाग्रता के साथ साथ हमारे एकांतवासी, तो सर्व आकर्षण के वाइब्रेशन से हमें अंतर्मुखी बनना है। ओम।
थैंक यू बहन। शेरू भाई जी आप शेयर कीजिए, वेलकम.
ओम शांति भाई जी। जैसे बाबा ने आज हमारा मनसा सेवा की तरफ अटेंशन खिंचवाया, तो हमें संकल्प करना चाहिए। बाबा ने कहा भी ट्रैफिक कंट्रोल की तरह इसको भी समय फिक्स करो। हमें अपना समय फिक्स करना चाहिए किस टाइम करना है मनसा सेवा, और डेली उसका टाइम भी फिक्स करें और रोज अमृत वेले बाबा के सामने रिवाइज करें ताकि दृढ़ता है, हम दृढ़ता से मनसा सेवा करें। और बाबा ने हमारा समय की तरफ अटेंशन खिंचवाया। बाबा ने कहा भी संगम को संगम एक एक सेकंड भी एक जीवन के बराबर है और एक सेकंड से एक वर्ष की प्राप्ति होती है, तो समय पर भी हमें टेंशन देना होगा। और जितना बिजी रहेंगे बाबा के मन में उतने हम क्या रहेंगे, व्यर्थ नहीं चलेगा। सब की भी सेवा होगी, विश्व की भी सेवा, हमें सब कल्याण भी हो, विश्व कल्याण भी हो, ये भी हमें टेंशन रखना होगा। ओम शांति।
बहुत सुंदर, जितना बिजी रहेंगे उतना इजी भी रहेंगे, बहुत सुंदर। हाँ जी गौरव भाई जी वेलकम.
जी, बाबा ने ये भी वरदान दिया कि संगम युग के महत्व को सदा ध्यान रखें और यह याद रखें कि यह कार्य अविनाशी बाबा ने दिया, अविनाशी बाप ने दिया। तो बाबा ने बोला सहज हो जाएगा, अब समर्थ संकल्प हमारे रहेंगे और समर्थ बनो और समर्थ बनाओ का साथ में वरदान भी बाबा ने दिया। बहुत विशेष मुरली आई होप बहुत अच्छा मनन चिंतन चला है, तो हमें सभी को फायदा होगा इसका। और मनन मनसा सेवा पे तो बाबा ने स्पेशल अटेंशन हमारा दिलाया है। Thank you. तो अभी आई होप, हाँ जी हाँ जी, आई होप पोल लॉन्च करते हैं हम भी, तो सभी लोग उसको लॉक पार्टिसिपेट कीजिएगा।
Thank you भाई जी।
और एक विशेष सूचना है कि अट्ठारह तारीख को श्रीकांत भाई जी ज्वाइन करेंगे हमारे साथ सुबह के ग्रुप में। तो ये विशेष प्रोग्राम अ, विजीत भाई जी ने और प्रफुल्ल भाई जी ने रखा है, तो मैं चैट पे भी उसका भेज रहा हूँ। तो ये प्रोग्राम मॉर्निंग में है, फाइव टू सिक्स हमारा जो टाइम है सुबह मॉर्निंग वाला। हाँ, पुरुषोत्तम भाई ने भेजा है। तो सभी लोग आपस में शेयर भी करें सभी को अपने ग्रुप्स में, अपने सेंटर पे। तो विशेष प्रोग्राम रखा गया है हम लोगों के लिए, सभी लोग इसके आपस में शेयर करें और प्लान भी करें ज्वाइन करने का।
जी भाई साहब, आप होमवर्क भी दीजिएगा और फिर आप योग भी कराएँगे तो। Thank you.
Thank you. Om Shanti. जैसा कि बाबा ने ही होमवर्क दिया है, हमें मनसा सेवा को दिनचर्या का पार्ट बनाना है। और जैसे पोल का ये चल रहा है, आगे पुरुषोत्तम भाई जी अगर ठीक समझे तो मनसा सेवा को ऐड कर दें, सो दैट हमें मनसा सेवा के लिए टाइम फिक्स करना है। और दूसरा बाबा ने कहा है कि एक एक मिनट, एक सॉरी, एक एक सेकंड, एक एक संकल्प कीमती है, इस पर भी विशेष विशेष ध्यान रखना है। ओम शांति। अब हम कुछ समय के लिए मनसा सेवा ही करते हैं। सभी अलर्ट होके बैठ जाएं। स्वयं को भ्रुकुटी में चमकता हुआ सितारा अनुभव करें। मैं स्वराज्य अधिकारी आत्मा, मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा। स्वयं को परम धाम में देखें। परम पिता से लाइट आ रही है, माइट आ रही है, पावर आ रही है। मैं आत्मा भरपूर होकर अपने विराट रूप में आ। मुख में मधुबन निवासियों को इमर्ज करें, राइट हैंड में कुमारियों को इमर्ज करें, लेफ्ट हैंड में कुमारों को इमर्ज करें और सामने जो है सारी हमारी टीचर बहनें इमर्ज करें। अपने पीछे जो कमर में है सारे विश्व की आत्माओं को इमर्ज करें।
एक लेग में जो है सारे जो है अदर कुमार और दूसरे लेग में सारे विश्व की माताएं। लेफ्ट हैंड की पांचों उंगलियों में पांचों कुंडों को इमर्ज करें और राइट हैंड की पांचों उंगलियों में पांचों तत्वों को इमर्ज करें। बाबा से लाइट पवित्रता की आ रही है, मधुबन निवासियों की बल बढ़ रहा है, कुमारियों और कुमारों में पवित्रता की शक्ति बढ़ रही है, हमारे टीचर बहनों की चमक बढ़ रही है। सभी आत्माओं को राहत मिल रही है। हमारी माताएं और भाई शक्ति का अनुभव कर रहे हैं। अनुभूति करते जाएं, सेवा करते जाएं, साकाश करते जाएं। बाबा की शक्तियां आ रही हैं, सारे ब्रह्मांड में जा रही। वापिस साकार तन में आ जाएं। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, thank you.
Om Shanti thank you thank you Baba.
Om Shanti thank you.
Om Shanti thank you भाई साहब आपका ज्वाइन
Good good day, good day all Tapasvi.
Om Shanti.
Good day all Tapasvi.
Om Shanti.
Good day Om Shanti.
Om Shanti.
Om Shanti good morning बाबा शुक्रिया बाबा।
Om Shanti.
Om Shanti.